यह पैलिए पैलिए, वाल्कम बाक की एक अटृटी इप्टन्वीडसे चैनल, हमें अबहुत हमें कर्एक कर्मेदियो मेद कर्एक मुदूबूड होगे कि MBA course क्या होता है बच्चे किस तरह MBA course के अंदर admissions लेते हैं और वो कितने साल का होता है कौन से डिग्री मिलती है और कौन से ऐसे लोग ही जो MBA के course करते हैं तो जैसे लिए हमने बताया था आपको last time कि MBA के course ऐसे होते हैं जो जो लोग अपनी business field बिजनस field के अंदर अपने करेरे को बनाना चाहते ही और कुछ लोग ऐसे होते ही जो किसी दूसरी field से किसी managerial field के अंदर आना चाहते ही वो लोग MBA course करते ही या फिर वो लोग जो job के अंदर promotion चाहते ही वो लोग MBA course करते ही अब देखिए MBA course is a basically is an emalgation emalgation of different understanding about the management perspective के management studies की जो सारी different perspective को मिला कर उसका निचोड को मिला कर MBA course बना गया है जिसा हम बताया के MBA course दो साल का होता है अब दो साल के दो साल normally सारे के सारी across the world especially in India के अंदर चार समस्टर के अंदर divide होता है चार समस्टर MBA course के अंदर होते हैं जिसके दर्म्यान में एक internship भी होती है practical training भी होती है तो यह तक्रीबन दो साल का यह course चार समस्टर और एक internship के अंदर divided होता है नो first semester के अंदर बच्चे क्या पढ़ते हैं first semester के अंदर बच्चे basically first year जो होता first and second semester होता है यह सारे के सारे specialization के लिए same होता है जैसा आपने बताया कि आपको MB के चार major specialization से marketing, finance, operation and HR तो first year का जो course होता है चाहे बच्चा कोई भी specialization लेने वाला है first year जो होता है सारे के सारे बच्चे को common होता है second year बच्चा अपनी specialization को choose करता है और फिर अपने course को मुकमल करता है अब first year में देखी जब first year के अंदर जो लोग admission लेते हैं वो different fields आते हैं कुछ लोग commerce background से आते हैं कुछ लोग science background से आते हैं कुछ लोग technical background से आते हैं तो सारे के सारे लोग को एक समान मान के ताकि they all come on the same level they all have a same understanding that is why few introductory courses about the business perspective business के field से तालूग commerce के field के तालूग से उनको पढ़ा जाते हैं for example semester 1 के अंदर Mumbai University के अंदर और बहुत सारे जगों पर अंदर management perspective पढ़ा जाता है business strategist पढ़ा जाती है बच्चों को managerial accounting पढ़ा जाती है उनको accounting पढ़ा जाता है यह सारे के सारे courses first semester के निरे उनको बच्चों को पढ़ा जाते हैं ताकि बच्चों को अंदर के बहुत से बच्ची जो technical background आते हैं engineering background आते हैं science background आते हैं उनको economics खाँ ABCD भी नहीं आता है ना उनको accounting समझ में आती है तो उन बच्चों को उन बच्चों को बच्चों को बच्चों को फर्स समस्टर के निरे पढ़ा जाता है तो बच्चों को और थोड़ी जो management के और different कोसुस होते हैं for example financial management है marketing management है उनको business research methods है human resource management methods है यह financial management है यह सारे subject बच्चों को second semester के निरे पढ़ा जाते हैं so more or less first year जो था बच्चों का to build a smooth ground for all the specialization सारे के सारे बच्चे सारे के सारे different fields दे बच्चे आये हैं उनको एक ground पे ले आजाए एक level पे ले आजाए इसलिए उनको introductory courses first और second semester के इंदर पढ़ायाते हैं normally first second semester के बाद second semester के बद बच्चों की जो internships होती है बच्चे जाकर तक्रिबन दो महिना थाई कर देन महिना या एक महिना जाकर बच्चे किसी companies के अंदर जाकर practical training लेते हैं जो कुछ सीज़े उनको सीखी है आपने first second semester के अंदर उसको जाकर apply करें and they consolidate the knowledge about these subjects that is why they are given a practical training of almost about almost about two months की उनको practical training उनको बच्चों को मिलती है तो यह थी first year second year के अंदर बच्चे जो subjects जो पढ़ते हैं वो बच्चे आप अपने specializations के अंदर आ रहे हैं finance के बच्चे अलग हो जाएंगे marketing के बच्चे अलग हो जाएंगे HR के बच्चे अलग हो जाएंगे for example जो marketing के बच्चे ही वो पढ़ाई करेंगे product management के बारे में consumer behavior के बारे में पढ़ाई करेंगे service marketing के बारे में पढ़ाई करेंगे इस सारे के सद्धिक को अपने specialization के अंदर पढ़ना शुरू करेंगे जो finance के बच्चे होंगे they will study more and more about the जो अपने specialized security analysis है supply chain management है इस तरह के सद्धिक वो पढ़ना शुरू करेंगे जो HRT के बच्चे हैं they will specialize and study about the human resource management human resource labor laws labor laws and policy of different governments ये सारे शीदे बच्चे अपने अपने specialization के हिसाब से बच्चे इफरेंट subjects पढ़ना शुरू करेंगे now they specialize in the next one year semester 3 and semester 4 and then finally they are awarded the degree of MBA ये था निचोड इसा in summary these were the subjects which they are likely to study in the entire two year MBA course it is likely possible ये possible होता है के बच्चे अलग-अलग university के हिसाब से अलग-अलग country के हिसाब से अपने courses थोड़े बहुत उसके दे चैंजिस भी होते हैं but majority of the people they study these subjects in a nutshell ये सारे subjects मतलब कमों बेच बच्चे बढ़ते ही आप बहुत सारे बच्चे हैं अलग-वोस फग्जामपल entrepreneurship management होता है बच्चे आइटी information technology के बारे में पढ़ाई करते ही this is also one of the major अभी नया specialization निकला है आइटी के अंदर बच्चे ये भी बच्चे कुछ बच्चे agriculture के बारे में पढ़ते ही now so these students they study different subjects according to their specialization in the further in the latest semester तो ये बच्चे ये MBA के दो सार के अंदर ये सारे subjects की पढ़ाई करते ही हमें उमीड है कि ये subject आपको इस वीडियो के दरिये से कासी information मिले होगी कि अगर कोई बच्चा कोई perspective MBA candidate है तो वो क्या पढ़ने जाने वाला क्या पढ़ने जाने वाला है अगर उसको पहले से इसके बारे मालूमात हो तो उसके information और consolidated रहागी उसके understanding काफी बढ़ जागी तो मुझे उमीड है कि आप अपने पढ़ाई के पहले इन तमाम courses के at least एक बार ऑर नए वडिग्वाइब का ताथ Inshallah we will come back to you once again Thank you, thank you once again